हेलो दस्तों, दूस्तों Google में आप आज कल हर कोई यूज करता है and especially अगर आपका कोई बिजनेस है या आपकी कोई शॉप है, आपका कोई होटेल है, स्कूल है या और कोई बिजनेस हो आप चाहते हैं कि आपके customers या आपके relatives आपके address पर बिना गूम हुए पहुच जाए तो कितनी अच्छी बात है बट इसके लिए पहले आपको Google पर अपनी location को add करना पड़ेगा अगर आप Google पर अपनी location add कर देते हैं आपको बस इतना बोलना है उन्हें कि Google पर मेरी location डालो आपको घर तक या आपको office तक पहुचा देगा बहुत simple है बट Google पर अपनी location को add कैसे करते हैं आज की वीडियो में बस यही सीखेंगा तो करें start Hello दोस्तों दोस्तों मेरा नाम है राज और आपका स्वागत करता हूं मैं आपके अपने इस चैनल upcoming world में तो Google पर अपनी location add करने के लिए आपको क्या करना है आपको जाने Google Map पे यह Google Map पे हम लोग चले गए इसमें आपको आपको एक नीचे option दिखेगा contribute आपको contribute पे क्लिक करना है और next आप देखो कि उसमें add place का option बिलेगा आपको बस add place कर देना है जैसी आप add place करते हैं उसमें कुछ formalities होंगी जो आपको पूरी करने पड़ेंगी उसके लिए आपका नाम जैसे मैं यहां पे अपना नाम लिख देता हूं राज चौदरी के लिए मैं अपनी shop डाल देता हूं category मैंने डाल दी अब वो बुलेगा add location करने के लिए यह सबसे main और सबसे जरूरी step है तो इसमें आपको ध्यान रखना है कि आपको location कौन सी add करनी है यहां से आप अपना map खो लिए एन map पर जहां भी यह updated map यहां पर आजेगा आप जहां भी पिन करना चाहते हो जहां पर भी आपकी location है तो आपको बस वहां पर ले जाके okay कर देना है राइट वह ही location ले लेगा and then next step add are अगर आपकी कोई shop है या आपका कोई भी school है या आपका कोई भी office है उसके लिए बस उसके बारे में अब यह पूछेगा आप कब तक खुले रहते हैं वही formalities आप अपने hours add कर सकते हो कि आप कितने घंटे काम करते हो कौनशे कौनशे दिन में आप available रहते हो और इसके बाद अगर आप चाहते हो कि आप अपने photo भी आपने बिजनिस का किसी का भी तो आपको बस यहां से photo add कर देना है right बहुत सिंपल इसी तरह आप laptop पे भी अपना जो location है वह एड कर सकते हो आइफोन में इससे थोड़ा लग है आइफोन में आपको क्या करने है आपको जो भी आपकी photo दिखाई देगी गूगल उपर search में माइक के बाद आपको बस वहां पर क्लिक करने के बाद आपको सब से नीचे सैटिंग से उपर आपको एक option दिखेगा missing place add missing place आपको बस suspect क्लिक करना है और सेम सारे वही options पिल जाएंगे आपको बस अपना नाम लिखना है जो भी options होंगे आपको वह continue बहुत सिंपल था आपको और इस तरह से आप ज्यादा reachable होंगे और आपके business के लिए बहुत benefits होगा क्योंकि इस वीडियो में ज्यादा कुछ बताने का था नहीं बहुत सिंपल स्टैप्स थे दो तीन कमांड में अपनी location add कर सकते हो और यहां तक अगर आपने वीडियो देखिए और आपको लगाए कि इस वीडियो से आपको कुछ भी नया सीखने को मिला है तो give it a thumbs up अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना या ऐसी टेकनोलजी और आपसले डिर्मेंट नहीं नहीं वीडियो लाता रहता हूं थैंक यू सो मच और अबदक्षपय मच यू लाँ यू से शड़ पर आपस्पटर आपस्बस्सक्राइब नहीं किया हुआ हुआ उल्यू